Om Sai Ram welcome to Sai Samarpan channel. मैं हूं आपके साथ में विन्नी और आज मैं आपसे बात करने आई हूं। दर्द संकेत होता है जिंदा रहने का, समस्या संकेत होती है मजबूत रहने की और प्रार्थना संकेत होती है आपके अकेले ना होने की। तो चलिए आज मैं आपको एक बहुत छोटी सी कहानी सुनाऊंगी जिससे आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। एक शिष्य था जो आश्रम में रहता था और वो बहुत गुस्सैल स्वभाव का था और जितने भी साथी थे ना उसके जो आश्रम में रहते थे, सबसे गुस्से से बात करता था, सबसे अनाप शनाप कहता था और इस कारण ना उसने अपने सारे रिश्ते ख़राब कर लिए थे क्योंकि उसका ना अपने गुस्से पे कंट्रोल ही नहीं था। वो चाह कर भी ना अपने गुस्से पे कंट्रोल नहीं कर पाता था और वो सबको बुरा भला कहता रहता था। और आप सभी जानते हो कि अगर कोई इंसान बार बार किसी को अपशब्द कहेगा, कुछ बुरा कहेगा ना, तो कोई भी इंसान किसी से कनेक्शन नहीं रखता। तो ऐसा ही उसके साथ में हुआ, सब लोगों ने उससे बातचीत करना बंद कर दिया और ऐसे लोगों से हर कोई दूर रहता है, तो उससे भी दूर होना शुरू हो गए सब लोग। सबने बातचीत करना बंद कर दिया। तो उसे रियलाइज़ हुआ इस चीज़ का कि सबने मुझसे बातचीत करना बंद कर दिया और वो बिल्कुल अकेला हो गया था, अकेला पड़ गया था। तो वो अपने गुरुजी के पास में जाता है और गुरुजी को अपनी सारी बातें कह देता है कि गुरुजी ऐसा ऐसा चल रहा है और मेरी सबसे बातचीत होना बंद हो गई है क्योंकि जो मेरा व्यवहार है ना वही मेरे खिलाफ हो चुका है। मैं अपने गुस्से पर कंट्रोल नहीं कर पाता, मुझसे अपशब्द निकल ही जाते हैं, ना चाहते हुए भी मुझे गुस्सा आ जाता है गुरुजी। तो आप ही बताइए कि आपका इतना शांत स्वभाव कैसे है, आप इतना अच्छा व्यवहार, इतनी मीठी बोली आप कैसे बोलते हो, आपकी इतनी निर्मल वाणी है, आप कैसे करते हो, आपका स्वभाव इतना अच्छा है तो आप कैसे करते हो, आप किसी से लड़ते झगड़ते भी नहीं हो, आप किसी से उल्टा सीधा भी नहीं कहते हो, तो इसके पीछे आपका क्या सीक्रेट है, मुझे बताइए गुरुजी, जिससे मैं भी वो कर पाऊँ, मैं भी अपने जीवन में वो सीक्रेट को उतार पाऊँ। तो गुरुजी कहते हैं कि बेटा मैं अपना सीक्रेट तो नहीं जानता, अपना रहस्य तो नहीं जानता, लेकिन हाँ तेरा जानता हूँ, तेरा जानता हूँ बेटा, तो सात दिनों के बाद ना तेरी मृत्यु हो जाएगी। तो ये सुनकर जो शिष्य था वो घबरा जाता है, उसका दिमाग खराब हो जाता है और उसे यकीन करना पड़ता है क्योंकि ये बात किसी शिष्य ने नहीं कही, उसके किसी साथी ने नहीं कही, कही है तो उसके गुरुजी ने। और गुरुजी बहुत बड़े विद्वान हैं, वो कभी गलत नहीं बोल सकते, उन्हें तो सबका वर्तमान, भविष्य, भूतकाल सब पता होता है। तो वो घबरा जाता है और टेंशन में आ जाता है और जैसे ही वो गुरुजी के कक्ष से बाहर निकलता है ना, तो बाहर निकलते ही जो उसे पहला व्यक्ति मिलता है ना, उससे माफ़ी मांगता है और कहता है मुझे उस दिन के लिए माफ़ कर दो जो मुझसे गलती हुई थी, वो मुझसे अनजाने में हुई थी। फिर दूसरा व्यक्ति मिलता है, उससे भी माफ़ी मांगता है और धीरे धीरे कर कर वो जो भी मिलता है ना, याद करता जाता है और सबसे माफ़ी मांगता जाता है, क्योंकि उसके पास ना समय बहुत कम था।
इसलिए वो सबसे माफ़ी माँगता जा रहा था। सिर्फ उसके पास में सात दिन ही थे, क्योंकि गुरुजी ने कहा था कि तुम्हारा समय आज से शुरू हो चुका है और आज से सात दिनों के बाद तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी। और वो क्या करता था, कोई भी अगर उससे उल्टी सीधी बात कहता था या कुछ भी ना, तो उसे गुस्सा नहीं करता था, उसे अंदर ही अंदर पी जाता था। कभी भी किसी से उल्टी बातें नहीं करता था, कुछ भी नहीं कहता था, किसी से गलत बोलता नहीं था। तो सात दिनों के अंदर अंदर ना उसने सबसे माफ़ी मांग ली। जहाँ जहाँ जो जो उसे याद आता गया, सबसे वो सात दिनों के अंदर माफ़ी माँगता गया। और लोग अजीब ही समझ रहे थे कि इसे हुआ क्या है। लड़ने वाला व्यक्ति आज इतना प्रेम से, भाव से, मीठी वाणी से बात कर रहा है और जो हर वक्त गुस्सा करता था, अब उसका गुस्सा शांत हो चुका था। तो वो पुरानी बातें याद करता और उससे माफ़ी माँगता, क्योंकि उसे लगता था कि उसके पास में दिन ही नहीं बचे और उससे जितना हो पा रहा था ना वो कर रहा था। अपनी तरफ से उसने पूरा एफर्ट्स लगा दिया था। सबसे वो कहता था कि मुझे माफ़ कर दीजिए कि पता नहीं मैंने ये क्यों कह दिया आपसे, तो मुझे माफ़ कर दीजिए मेरी गलतियों के लिए। ऐसा करके ना पूरे सात दिन पूरे हो गए और फिर वो गुरुजी के पास में जाता है, गुरुजी के कक्ष में जाता है और गुरुजी से बोलता है, गुरुजी आज आपको अंतिम प्रणाम करने आया हूँ, इसे स्वीकार कीजिए। जो आपने भविष्यवाणी कर दी थी ना, आज उसका सातवां दिन है गुरुजी, आज मेरा आखिरी प्रणाम स्वीकार कर लीजिए। तो गुरुजी ने कहा, एक बात बताओ बेटा, तुम इतने दिनों से क्या तुम्हें गुस्सा आया? क्या तुमने किसी से कुछ कहा? तो उसने कहा, नहीं गुरुजी, मुझे गुस्सा नहीं आया। अगर आया भी ना तो मैं उसे पी गया। मैंने किसी को भी उल्टा सीधा नहीं कहा, बल्कि मैंने सबसे माफ़ी मांगी और मेरा अंतिम समय आ चुका है, तो इसलिए मैंने सबसे माफ़ी भी मांगी है गुरुजी। तो गुरुजी कहते हैं, यही मेरे बच्चे, यही तुम्हें समझाना चाहता था, यही निर्मल रहने का मेरा सीक्रेट है जो तुम जानना चाहते थे, जो तुमने मुझसे पूछा था ना कि तुम्हारा सीक्रेट क्या है गुरुजी, तो मेरा यही सीक्रेट है कि मैं निर्मल रहता हूँ, क्योंकि मैं सोचता हूँ जो दिन है मेरा आज का वो मेरा अंतिम दिन है और मुझे ऐसा लगता है कि इस क्षण मेरी मृत्यु हो जाएगी और मुझे ऐसा लगता है कि हर दिन मेरा अंतिम दिन है, तो मैं इस वजह से कभी किसी से बुरा व्यवहार नहीं करता, कभी किसी से अपशब्द नहीं कहता, कभी किसी से गलत व्यवहार नहीं करता हूँ मैं। तो ये सब कुछ मैंने लीला तुम्हें समझाने के लिए की थी, जिससे तुम समझ पाओ, और मैंने ये झूठी भविष्यवाणी रची थी जिससे तुम अपने आप को समझ पाओ। तो ये कहानी गुरु और शिष्य की नहीं, हमारे और आपकी है, क्योंकि हमारे जीवन में ना यही सब कुछ घटित होता है। अगर हम ये समझ लेना कि हमारे पास भी सिर्फ और सिर्फ सात दिन है, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार और इतवार। अगर हमें समझ लेना कि हमारे पास में भी ये अंतिम दिन है, ये सात दिन है, तो हम अपने भविष्य में सुधार कर पाएंगे, हम अपने जीवन में सुधार कर पाएंगे। अगर हम ये मान लें अपने जीवन में कि आज का दिन हमारा अंतिम दिन है, तो देखना आपके जीवन में कितना बदलाव होता है, आपके व्यवहार में कितना बदलाव होता है। आप दिन ब दिन चेंज होते जाएंगे और आपको लगेगा कि आज का दिन अंतिम दिन है। और ये वैसे फैक्ट भी है, क्योंकि किसी को नहीं पता कि हमें कब ऊपर जाना है, किसी को अपनी डेट नहीं पता कि मुझे कब मरना है, कब मेरी मृत्यु है। तो इसलिए आज का जो दिन है ना, वो आपका अंतिम दिन है और अपने कर्मों को अच्छा बनाइए, क्योंकि हमें ऊपर जाके ना अपने कर्मों का हिसाब देना है, ना कि किसी और चीज़ का। तो अपने कर्मों को आप अच्छा बनाएंगे तभी अच्छा होगा। हाँ, हो सकता है कि हमारे जीवन में बहुत सारे ऐसे लोग हों जो हमसे गलत बोलते हों, अपशब्द कहते हों, तो उन्हें इग्नोर मारिए। जितना आप उन्हें इग्नोर मारेंगे, ध्यान नहीं देंगे ना, अपनी वाणी को गंदा नहीं करेंगे, हमेशा निर्मल रहेंगे और प्यार से बोलेंगे, तो देखना आपके जीवन में भी बहुत कुछ अच्छा होगा और आपको भी ईश्वर के, अपने साईं के चमत्कार देखने को मिलेंगे। देखना आप, अगर आप अपना बिहेवियर बदल देते हैं, अपना व्यवहार बदल देते हैं, दिन ब दिन आप भी अपने आप में चेंजेस लाते हैं ना, तो आपको किसी को बदलने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप खुद को बदल लेते हैं ना, तो आपको किसी को भी बदलने की ज़रूरत नहीं है। हमें ऐसे लोग बहुत सारे मिल जाते हैं, फैमिली में भी मिल जाते हैं और बाहर भी मिल जाते हैं, डेफिनेटली हम सभी को मिलते हैं। लेकिन हमारा काम है कि अपने आप से शुरुआत करें, अपने आप से चेंज करें, तो जो भी है सब बदल जाएगा धीरे धीरे कर कर। अगर आपका स्वभाव बदलेगा ना, आपका व्यवहार बदलेगा, तो एक दिन, दो दिन, तीन दिन जब सामने वाले को लगेगा ना कि आप पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप ध्यान नहीं देते हो, तो वो कहना ही छोड़ देगा। एक दिन ऐसा आएगा ना कि वो आपसे कहना ही छोड़ देगा। और आप तो अपने साई में मगन रहो, आप अपने आप में मगन रहो, खुश रहा करो, क्योंकि आपकी जो एक एक पल है, एक एक क्षण है ना, ये बहुत कीमती है, क्योंकि किसी को नहीं पता कि उसकी कब मृत्यु आ जाए। क्योंकि कहते हैं ना, जीना झूठ है और मरना सत्य है। तो यही चीज़ें हैं, अगर हम अपने जीवन में अपने कर्मों को सुधारेंगे ना, अगर हम किसी और चीज़ पे फोकस करने से अच्छा अपने कर्मों को, अपनी वाणी को सुधारेंगे ना, तो हम अपने जीवन में बहुत सारे बदलाव देखेंगे। अपने आप को बदलिए, फिर देखना आपके जीवन में बहुत सारे चेंजेस आएंगे, बहुत सारे ईश्वर के चमत्कार होंगे और सबके स्वभाव में भी आपको लेके ना चेंजेस आ जाएंगे। क्योंकि अगर आपका व्यवहार अच्छा होगा ना, तो दुनिया का व्यवहार भी अच्छा हो जाएगा। धीरे धीरे कर कर हमारे आसपास में भी अच्छा वातावरण होगा, सकारात्मक होगा, सबको पॉजिटिविटी मिलेगी आपसे और सब आपसे घुलना मिलना चाहेंगे, आपसे बात करना चाहेंगे। क्योंकि जो नेगेटिव लोग होते हैं ना, उनसे कोई बात करना पसंद नहीं करता। तो कोशिश कीजिए, अगर आपका भी जो स्वभाव है गुस्से वाला है तो उसे कंट्रोल करिए। अगर आप कोशिश करेंगे ना, तो डेफिनेटली आप अपने गुस्से पर कंट्रोल कर पाएंगे।
आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मैं लूँगी समाप्ति। ओम साई राम, जय साई राम।